फ्रेंड्स, यदि आपके पास कोई motor starter है और इस motor starter को आप मैनुअली कंट्रोल करना चाहते हैं तो सबसे पहले सिलेक्टर को वन नंबर पोजीशन पर सिलेक्ट कर दीजिए। अभी आपका यह जो starter है ये मैनुअली इस स्टार्ट push botton के जरिए स्टार्ट होगा और स्टॉप push botton के जरिए यह स्टॉप होगा। That means अभी आपका यह जो starter है यह मैनुअली आप इसे स्टार्ट एंड स्टॉप कर सकते हैं। अब यदि आप इस starter को timer के जरिए कंट्रोल करना चाहते हैं, that means जितना टाइम इस timer में सेट किया गया है उतने टाइम तक आपके starter ने रन करना चाहिए। जैसे ही टाइमिंग कंप्लीट हो जाता है starter ने स्टॉप हो जाना चाहिए। तो इसके लिए सेलेक्टर को टू नंबर पोजीशन पर सिलेक्ट कीजिए। अभी हमने फाइव सेकंड का टाइम सेट किया था, फाइव सेकंड तक हमारा starter रन करेगा। जैसे ही टाइमिंग कंप्लीट हो जाती है हमारा starter जो है वो ऑटोमेटिकली timer के अकॉर्डिंग स्टॉप हो जाएगा। देखिए इस तरह से जैसे ही टाइमिंग कंप्लीट होगा हमारा starter ऑटोमेटिकली स्टॉप हो जाएगा। तो किस तरह से इस ऑटो मैनुअल starter की कंप्लीट वायरिंग की जाएगी, किस तरह से वर्किंग रहेगी, समझ लेते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले हम समझ लेते हैं इस तरह के starter connection करने के लिए हमें कौन-कौन से कंपोनेंट्स की रिक्वायरमेंट होगी। पहले यदि कंपोनेंट्स की बात की जाए तो यहाँ पर हमने एक motor starter कनेक्ट किया है। इस motor starter में हमने एक कॉन्टेक्टर कनेक्ट किया है, एक ओवरलोड relay कनेक्ट किया है। यहाँ पर एक स्टार्ट push botton, इस स्टार्ट push botton में हमने एनओ एलिमेंट कनेक्ट किया है। एक स्टॉप push botton, इस स्टॉप push botton में हमने एनसी एलिमेंट कनेक्ट किया है। एक ऑटो मैनुअल स्विच हमने यहाँ पर लगाया है जिसके जरिए हम मोटर को सिलेक्ट कर सकते हैं, हमें ऑटो में रन करना है या फिर मैनुअली रन करना है। ऑटो मैनुअल स्विच का connection काफी सिंपल है। यहाँ पर देखिए वन नंबर जो पोजीशन है ये कॉमन होती है। ए वन, देखिए यहाँ पर ए वन का कनेक्टर दिया गया है, कॉमन में हमने सप्लाई कनेक्ट करना है। ए वन से हमने मैनुअल कनेक्शन के लिए सप्लाई लिया, that means push button के लिए। जब इस सिलेक्टर को वन नंबर पोजीशन पर सिलेक्ट किया जाएगा, जो सप्लाई रहेगी वो मैनुअली हमारे पास ए वन से निकलेगी। तो ए वन को हमने मैनुअल मोड के लिए सिलेक्ट किया है। ए टू, देखिए जब सिलेक्टर को टू नंबर पोजीशन पर सिलेक्ट किया जाएगा सप्लाई ए टू से निकलेगी। तो ए टू को हमने timer को ऑपरेट करने के लिए ए टू को हमने सेलेक्ट किया है। इसके अलावा हमने एक timer कनेक्ट करना है। आपके पास जो timer होना चाहिए वो Off delay timer होना चाहिए। फिर से एक बार Off delay timer. हमारे पास यहाँ एक on delay off delay timer है, आप यहाँ पर वॉच कर सकते हैं। इस timer में हमें ऑन डिले की सेटिंग भी मिल जाती है और ऑफ डिले की सेटिंग भी मिल जाती है। सबसे पहले ऑन डिले क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल आपने फाइव सेकंड इस timer में सेट किया है तो फाइव सेकंड के लिए आपका जो starter है वह स्टॉप रहेगा और जैसे ही फाइव सेकंड कंप्लीट होगा तो वह डिले टाइम के बाद फाइव सेकंड जैसे ही कंप्लीट होगा तो आप फाइव सेकंड कंप्लीट होते ही आपके लोड को ये स्टार्ट करेगा, सप्लाई को पास करेगा।
ऑन डिले मतलब कितने डिले के बाद आपके लोड को ऑन करना है। Off delay, off delay for example आपने 5 सेकंड सेट किया है, अब जैसे ही 5 सेकंड कंप्लीट होते हैं तो 5 सेकंड कंप्लीट होते ही आपके starter को यह स्टॉप करेगा। दैट मीन्स ऑफ करना है कितने डिले के बाद, तो जितना टाइम आपने timer में सेट किया है। तो आपके पास जो timer होना चाहिए वो Off delay timer होना चाहिए। इस timer के ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया सेटिंग के लिए। देखिए यदि आपको इसको ऑन डिले में करना है तो यहाँ पर आप इस नॉब को ऑन डिले पर कर दीजिए, आपका जो timer है वो ऑन डिले में वर्क करेगा। यदि ऑफ डिले में करना है तो यहाँ पर ऑफ डिले में इस नॉब को सेट कर दीजिए। अभी हमने 9.9 सेकंड पर सेट किया, दैट मीन्स यह जो timer है ये 10 सेकंड की रेंज में सेट किया गया है। इसके ऊपर हमने डिटेल वीडियो बनाया जिसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। देखिए ऑफ डिले में हमने timer की सेटिंग कर दी है। कनेक्शन टर्मिनल्स की बात की जाए तो इस timer को आप 24 वोल्ट डीसी सप्लाई के जरिए भी रन कर सकते हैं, 220 वोल्ट सप्लाई के जरिए भी रन कर सकते हैं। क्योंकि हमें इस timer को 220 वोल्ट सप्लाई के जरिए रन करना है तो A1 एंड A2 टर्मिनल का यूज करना है। A1 में हमें लाइन कनेक्ट करना है 220 वोल्ट की और A2 में हमें neutral कनेक्ट करना है। यदि आप इसी timer को 24 वोल्ट डीसी या एसी सप्लाई के लिए यूज करना चाहते हैं तो फिर आपको A2 एंड A3 टर्मिनल का यूज करना होगा। यहाँ पर A2 में देखिए A2 में आपको नेगेटिव ही कनेक्ट करना है और जो A3 रहेगा यहाँ पर आपको 24 वोल्ट डीसी सप्लाई कनेक्ट कर देना है। अभी के लिए हम A1 एंड A2 का यूज कर रहे हैं क्योंकि हम जो कंट्रोलिंग कर रहे हैं वो 220 वोल्ट एसी सप्लाई पर यूज कर रहे हैं। इस timer का एक बेस्ट फंक्शन है, इसमें आपको ट्रिगरिंग भी करना होती है। दैट मीन जब ट्रिगर टर्मिनल पर सप्लाई जाएगी तभी आपका timer ऑपरेट होगा। तो ट्रिगर के लिए यहाँ पर टी आर का एक टर्मिनल दिया गया है। चलिए ट्रिगर भी हो चुका है। यहाँ पर इस timer में यदि कनेक्टिंग टर्मिनल्स की बात की जाए तो यहाँ पे 2 नंबर जो पॉइंट होता है ये कॉमन होता है। 2 के साथ 1 नंबर पॉइंट यहाँ पर एन सी में होता है और 2 के साथ 3 नंबर पॉइंट एन ओ में होता है। वैसे इस timer के ऊपर हमने डिटेल वीडियो भी बनाया है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलिए अब हम समझ लेते हैं किस तरह से कंप्लीट control wiring की जाएगी। तो सबसे पहले हम neutral की वायरिंग कर लेते हैं। देखिए इस एमसीबी में लाइन और neutral इनपुट टर्मिनल कनेक्ट किया गया है। यहाँ पर देखिए इस एमसीबी से सबसे पहले neutral की वायरिंग करना है। तो neutral के लिए कनेक्टर लिया है और इसे इस कॉन्टेक्टर की कॉइल A1 पर सबसे पहले डायरेक्टली यहाँ पर neutral कनेक्ट किया गया है। चूंकि ये timer भी 220 वोल्ट एसी सप्लाई पर ऑपरेट होता था, यहाँ पर इस A2 पर, A2 पर अभी हमने neutral डायरेक्ट कनेक्ट किया। देखिए timer और कॉन्टेक्टर में अभी neutral डायरेक्टली आ रहा है। लाइन की control wiring किस तरह से की जाएगी समझ लेते हैं। तो सबसे पहले लाइन का ये जो कनेक्टर हमें लेना है इसे ओवरलोड relay के एनसी पॉइंट 95 नंबर टर्मिनल पर कनेक्ट करना है, जो कि हमारी मोटर जब भी ओवरलोड होगी तो यहाँ से ओवरलोड relay के जरिए हमें ट्रिपिंग मिलेगी। देखिए एनसी की सप्लाई 96 से पास होगी और इसे ले जाना है हमें सबसे पहले stop push button NC element में। देखिए एनसी एलिमेंट में कनेक्ट करना है। एनसी एलिमेंट का जो आउटपुट रहेगा इसे लेकर जाना है हमें ऑटो मैनुअल सिलेक्टर में कॉमन पॉइंट पर। वन नंबर पॉइंट इसका कॉमन होता है। देखिए वन नंबर पॉइंट पर कनेक्ट किया है। सबसे पहले हम मैनुअल ऑपरेशन समझ लेते हैं। तो मैनुअल के लिए हमने देखिए जैसे सिलेक्टर को वन नंबर पोजीशन पर सिलेक्ट किया जाएगा तो हमारा starter ने मैनुअली रन करना चाहिए। तो यहां से ए वन से हमने कनेक्टर लेना है। देखिए ए वन से कनेक्टर लिया है और इसे लेकर जाना है हमें सबसे पहले इस start push button N O element में। देखिए एनओ एलिमेंट में हमारी सप्लाई आ चुकी है। अब जैसे ही इस push botton को प्रेस किया जाएगा तो ये सप्लाई जाएगी हमारे कॉन्टेक्टर की कॉइल ए टू टर्मिनल पर। देखिए ए टू पर आएगी। जैसे push botton को प्रेस किया हमारा कॉन्टेक्टर ऑपरेट होगा, बट सिर्फ उतने ही टाइम के लिए जितने टाइम के लिए हमने push botton को प्रेस किया है। यदि आप इसे परमानेंटली ऑपरेट करना चाहते हैं तो इसमें आपको होल्डिंग सप्लाई कनेक्ट करना होगी, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। किस तरह से होल्डिंग सप्लाई कनेक्ट की जाती है समझ लेते हैं। देखिए होल्डिंग के लिए हमें क्या करना है, इसकी कॉइल से ही एक कनेक्टर लेना है और इसे कॉन्टेक्टर के ऑक्सिलरी पॉइंट यहां पर इस एनओ पर कनेक्ट कर देना है। देखिए कॉइल में जैसे ही सप्लाई आएगी तो इस एनओ पर भी सप्लाई आएगी। अभी हमने क्या करना है, होल्डिंग की जो सप्लाई है, होल्डिंग की सप्लाई हमें इस एनओ push botton के इनपुट से कनेक्ट करना है। देखिए इस एनओ push botton के इनपुट से हमने होल्डिंग सप्लाई लिया है और इसे कॉन्टेक्टर के एनओ पॉइंट पर यहां पर कनेक्ट कर दिया है। होगा क्या, जब push botton को प्रेस किया जाएगा हमारा कॉन्टेक्टर मैनुअली ऑपरेट होगा और यहां से हमने कनेक्टर ऑलरेडी कनेक्ट कर कर रखा है। होल्डिंग सप्लाई इस एनओ पर आएगी, क्योंकि जब कॉन्टेक्टर ऑपरेट होगा तो ये एनओ एनसी बनेगा, सप्लाई यहां से कॉइल में जाएगी जिसके जरिए हमारा starter वहां पर परमानेंटली ऑपरेट हो जाएगा। तो यह तो connection हुआ हमारा mannual mode का। auto mode का connection किस तरह से होगा समझ लेते हैं। तो auto mode के connection के लिए देखिए यहां से ए टू से हमें एक कनेक्टर लेना है और इसे ले जाना है timer की कॉइल ए वन पर। देखिए इसे timer की कॉइल ए वन पर कनेक्ट किया है। जैसे सिलेक्टर को टू पर सिलेक्ट किया जाएगा सप्लाई इस timer में आएगी ए वन पर। ए टू में neutral डायरेक्टली आ रहा है तो हमारा timer ऑपरेट होगा, बट सिर्फ उतने ही टाइम के लिए जितने टाइम के लिए हमने सिलेक्टर को ऑन किया है। अब चूंकि इसमें हमें ट्रिगरिंग भी करना होती है तो ए वन से ही एक कनेक्टर हमें लेना है। देखिए ए वन से हमने कनेक्टर लिया और उसे टी आर पर कनेक्ट कर दिया है, तो हमारा timer का जो अंदर relay होता है वो ट्रिगर हो जाएगा, जिसके जरिए हमारा timer यहाँ पर ऑपरेट हो जाएगा। देखिए अभी हमारा सिर्फ timer ऑपरेट हुआ है, अब इस timer के जरिए हमें इस starter को ऑपरेट करना है। यदि आप इस timer के डिटेल वर्किंग एंड वायरिंग सीखना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर वॉच कर सकते हैं। चलिए अभी हमने क्या करना है, यहीं से timer के ए वन से, देखिए timer के ए वन से कनेक्टर लिया है और इसे timer के टू नंबर पॉइंट, जो टू नंबर पॉइंट ये कॉमन पॉइंट होता है, इस कॉमन पर अभी हमने कनेक्टर कनेक्ट कर दिया है। अब चूंकि हमने timer में Off delay timer पे सेट किया है तो इसमें timer का हमें एन ओ पॉइंट, जो थ्री नंबर पॉइंट है, इस थ्री नंबर पॉइंट का यूज करना है। जितना टाइम timer में सेट है उतने टाइम तक टू की सप्लाई थ्री से निकलती रहेगी। जैसे ही टाइमिंग कंप्लीट होता है तो सप्लाई यहां से कटअप हो जाएगी। तो थ्री नंबर पॉइंट से हमने कनेक्टर लेना है और इसे कॉन्टेक्टर की कॉइल ए टू पर कनेक्ट कर देना है, जिसके जरिए timer के जरिए हमारा ये लोड है वो auto mode में कंट्रोल होगा। किस तरह से वर्किंग रहेगी समझ लेते हैं। देखिए सिलेक्टर को अभी हमने mannual mode पर सिलेक्ट कर लिया है। अभी हम starter को इस push botton के जरिए स्टार्ट कर सकते हैं मैनुअली और स्टॉप push botton के जरिए स्टॉप कर सकते हैं। यदि आप timer के जरिए से कंट्रोल करना चाहते हैं तो टू पर सिलेक्ट कीजिए। जितना टाइम इस timer में सेट है तब तक आपका लोड रन करेगा। टाइमिंग कंप्लीट होते ही आपका लोड स्टॉप हो जाएगा। तो इस तरह से आप एक auto manual starter को timer के जरिए कंट्रोल कर सकते हैं। दोस्तों I hope आपका कॉन्सेप्ट यहाँ क्लियर हुआ हो। दोस्तों इस वीडियो से आपने कुछ नई इन्फॉर्मेशन सीखी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। सो आज।